नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हिमांशु पाराशर और आप देख रहे हैं Himanshu Coaching Classes. आज हम बात करेंगे ACCRUED INTEREST के बारे में। दोस्तों, इससे पहले मैंने वीडियो बनाया था अकाउंट होल्डर क्या होता है उसके बारे में, तो एक प्लेलिस्ट मैं आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट कॉलम में दे दूंगा जहां पर आपको सारी की सारी टर्मिनोलॉजी मिल जाएंगी जिस जिस पर मैं वीडियो बनाता हूं। तो एक बार पहला वाला कमेंट या डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना। दोस्तों, ACCRUED INTEREST जो मैं आज आपको बताने वाला हूं, आप सभी से हाथ जोड़कर विनती है कि यदि आप ये वीडियो देख रहे हैं तो उस वीडियो को पूरा देखें और मेरी बात को, जी हाँ, मेरी बात को ध्यान से सुनें, ठीक है ना, क्योंकि ACCRUED INTEREST पे मैं थ्योरी नहीं बताऊंगा, प्रैक्टिकली समझाऊंगा। क्लियर है? चलिए समझते हैं, स्टार्ट करते हैं, बढ़िया से समझते हैं। आप लोग ऐसा समझना कि आपको कुछ आता नहीं है, ठीक है ना। ACCRUED, ACCRUED का मतलब होता है जमा, इकट्ठा हो जाता है ना कोई चीज, इकट्ठी कोई चीज हो जाती है, उसको बोलते हैं ACCRUED। ACCRUED INTEREST पे बात करेंगे हम, ठीक है ना, एकदम आसान भाषा में। ACCRUED INTEREST दो तरीके से होता है, एक तो करंट एसेट होता है, करंट एसेट के रूप में यूज होता है, और एक करंट लायबिलिटी के रूप में यूज होता है। मतलब ACCRUED INTEREST का यूज दो तरीके से होता है, ये पहली बात है, ठीक है ना, नोट डाउन कर लो। ये पहली बात है कि ACCRUED INTEREST का जो यूज है वो दो तरीके से होता है, करंट एसेट और करंट लायबिलिटी। अभी ये मत समझो कि करंट एसेट क्या होता है, करंट लायबिलिटी क्या, अभी ये सब छोड़ो, ठीक है ना। अब हम आते हैं ACCRUED INTEREST पर। फॉर एग्जाम्पल बैंक, ठीक है ना, फॉर एग्जाम्पल बैंक, अब बैंक का नाम कोई भी ले लो जो भी आपको पसंद हो, ठीक है ना। हाँ, कोई बैंक ने आपको लोन दिया, ये मैं हूं, ठीक है ना, दिख रहा हूं ना, हाँ, बैंक ने मुझे लोन दिया दस लाख रुपए का, बैंक ने मुझे लोन दिया दस लाख रुपए का और मुझ एक कंडीशन रखी कि हम दस लाख रुपए का लोन तो आपको दे रहे हैं, उस पर पाँच परसेंट ब्याज हर साल लेंगे। एक बार फिर से, मैंने बैंक से लोन लिया, बैंक ने मुझको लोन दिया, देखो ये लोन दे रहे हैं ना दस लाख रुपए का, और हम आपसे कंडीशन रखी किसने, बैंक ने, कि हम आपसे पाँच परसेंट ब्याज लेंगे, इंटरेस्ट लेंगे हर साल, और लोन मुझे दिया गया पाँच साल के लिए कि भाई पाँच साल के अंदर तुम्हें जो भी काम निपटाना है निपटाओ, और पाँच साल के बाद हमको अपना हमारा पूरा पैसा ब्याज सहित वापस कर देना। मैंने कहा ठीक है, कर देंगे। अच्छा तो ये बताओ, दस लाख, दस लाख का मैंने लोन लिया तो पाँच परसेंट इंटरेस्ट कितना बनेगा? दस लाख पे पाँच परसेंट कितना बनेगा? देखो दस परसेंट एक लाख, तो पाँच परसेंट पचास हजार रुपये। मतलब मुझे हर साल पचास हजार रुपये देना था इंटरेस्ट के रूप में, ठीक है ना, और वो पाँच साल तक देना था मुझे इंटरेस्ट, है ना, पचास पचास हजार रुपये हर साल मुझे देने थे, ठीक है, पाँच साल तक। और पांच साल बाद दस लाख रुपए और इंटरेस्ट सहित मेरे को बैंक को वापस करना था पैसा, ठीक है। अब मुझे हर साल पचास हजार रुपए इंटरेस्ट जमा कराना था बैंक में, पर मैंने दो साल तक बैंक में एक भी रुपए जमा नहीं कराया। मैंने दो साल तक बैंक में एक भी रुपए जमा नहीं कराया। तो इस कंडीशन में क्या होगा, जो पैसा मेरे पर लाइबल बन गया, मतलब मेरे ऊपर लाइबिलिटी बन गई, क्योंकि दो साल दो साल का मैंने पैसा नहीं दिया, देना तो मुझे पड़ेगा ही ना, बैंक वाले क्या मुझे खुला छोड़ देंगे? नहीं छोड़ेंगे, है ना। वो पैसा अपना भूल थोड़ी जाएंगे, उन्हें याद रहेगा कि मैंने दो साल का इंटरेस्ट नहीं दिया। दो साल का इंटरेस्ट कितना बनता है, यदि एक साल में मुझे पचास हज़ार रुपये देने हैं तो दो साल का इंटरेस्ट बना एक लाख रुपए। तो दो साल का मैंने इंटरेस्ट नहीं दिया, तो वो जो दो साल का मैंने इंटरेस्ट नहीं दिया, जो कि मेरे को आने वाले समय में देना पड़ेगा, वो ही आपका कहलाता है ACCRUED interest. अक्रूड मतलब वो इकट्ठा हो गया, वो जो इंटरेस्ट आपको पेमेंट करना था ना, वो इकट्ठा हो गया। तो अब एक बार उसका कैसे यूज होते है, हो गया करंट लाइबिलिटी, मतलब मेरे पास लाइबिलिटी है, मतलब मेरी जेब से पैसा जाएगा। लाइबिलिटी का मतलब क्या होता है, जेब से पैसा जाना, ठीक है ना। मेरे पे रिस्पॉन्सिबिलिटी हो गई एक, है ना, मेरे पे एक दायित्व हो गया कि मेरे को यार पैसा चुकाना है, यार दो साल से मैंने उनका इंटरेस्ट ही नहीं भरा, है ना। हाँ, बस समझ में आ गई बात। अब वो पांच साल वाला कॉन्सेप्ट भूल जाओ कि पांच साल बाद पैसा देना था ये वो नहीं। हमको क्या मेंस क्या समझना था कि ACCRUED INTEREST क्या होता है, जो कि इकट्ठा हो जाता है, है ना। हमने पैसा नहीं दिया पर देना तो है हमको, है ना। तो वो जो इकट्ठा हो गया ना, जो एक लाख रुपए दो साल का इंटरेस्ट, वो कहलाएगा ACCRUED INTEREST, जो इकट्ठा हो गया, है ना। तो वो क्या कहलाएगी, मेरी करंट लाइबिलिटी कहलाएगी। जो मैंने एक लाख रुपए दो साल का इंटरेस्ट नहीं दिया ना, वो मेरी करंट लाइबिलिटी कहलाएगी, ठीक है ना। और वही कहलाएगा ACCRUED INTEREST, ठीक है। अब ACCRUED INTEREST का यूज करंट एसेट के रूप में भी होता है, कैसे, उसका एग्जाम्पल देता हूं मैं आपको। तो I hope कि आपको अच्छे समझ में आ गया होगा करंट लाइबिलिटी वाला ACCRUED INTEREST, ठीक है ना, क्योंकि दो तरीके से यूज होता है ACCRUED INTEREST। तो अब मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूं करंट एसेट वाला, ठीक है ना। तो एक तरीका हो गया, दूसरा तरीका समझो, है ना। यदि थोड़ा सा डाउट लग रहा हो करंट लाइबिलिटी वाले में, तो थोड़ा सा वीडियो को थोड़ा सा पीछे करना, दो मिनट, अपने आप समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। हाँ, अब इसको समझते हैं, बहुत आसानी से समझेंगे। देखो ये वाला बता रहा हूँ, करंट लाइबिलिटी वाला हो गया। हम, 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 हमें, हम, हमारे ऊपर क्या था, कर्तव्य था, हमारे ऊपर क्या था कि हमको यार पैसा चुकाना है, तो वो करंट लाइबिलिटी वाला ACCRUED INTEREST हो गया, ठीक है। अब ACCRUED INTEREST करंट एसेट वाला समझो, बहुत ध्यान से समझना दोस्त, हम्म, सुनना मेरी बात को। बैंक ने, अब क्या हुआ, देखो बॉन्ड की बात चल रही है, बॉन्ड, पहले तो मैं आपको बॉन्ड समझाता हूँ, बॉन्ड क्या होता है। देखो बॉन्ड कुछ नहीं होता, एक पेपर होता है। बॉन्ड क्या होता है, एक पेपर होता है। एक पेपर वह पेपर होता है जिससे कि सरकार या कोई कंपनी पैसा उठाती है, ठीक है ना। बस इतना समझ लिया, बात खत्म।
तो बैंक ने क्या किया, इशू करा एक पेपर, और बैंक ने मुझसे कहा हेलो हिमांशु, आप हमारे बड़े प्रिय कस्टमर हैं, हम आपके लिए एक स्कीम लेकर आए हैं, एक पेपर सरकार ने रिलीज किया, ये बॉन्ड को मैं पेपर बोल रहा हूँ, ठीक है ना, एक पर्चा, एक पेपर रिलीज किया है सरकार ने कि यदि आप वो पेपर एक लाख रुपए का खरीद लेते हो तो आपको पांच परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा। मैंने कहा ठीक है खरीद लेते हैं भैया, एक लाख का पेपर पांच परसेंट इंटरेस्ट भी तो दे रहा है, हमने खरीद लिया, ठीक है ना। हमने क्यों खरीद लिया, क्योंकि एक तो सरकार ने इशू करा था, ठीक है ना, सरकार करती है। मैं कभी बॉन्ड आगे भी आएगा, टर्मिनोलॉजी में बॉन्ड आएगा तो मैं बॉन्ड समझाऊंगा आपको पूरी बात, पर अभी के लिए थोड़ी सी ये वाली बात समझ लो, है ना, एक पर्चे के रूप में समझ लो। तो बैंक इशू करता है ना, बैंक ने दिया, वैसे तो आरबीआई इशू करता है, पर बैंक ने, बैंक, बैंक से लिया मैंने, ठीक है ना, क्या लिया, बॉन्ड लिया, एक पर्चा लिया, एक लाख रुपए, एक लाख रुपए मैंने बैंक को दिए और पर्चा अपने घर ले आया। और उसमें बॉन्ड में लिखा था, मतलब एक उस पर्चे पे लिखा था कि भैया आपको एक लाख रुपए देने, पांच परसेंट आपको इंटरेस्ट मिलेगा, पांच साल तक मिलेगा, ठीक है ना, पर पांच साल के बाद ही पैसा मिलेगा। फिर से एक बार फिर से बोल दूं, बैंक से मैंने एक पर्चा लिया, उस पर्चे पे लिखा था एक लाख रुपए दो, ये पर्चा घर रख लो, पांच परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा, पांच साल तक मिलेगा, हर साल पांच पांच परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा, और पैसा जो मिलेगा वो पांच साल के बाद मिलेगा, बीच में पैसा तुम नहीं निकाल सकते, ऐसा बोला गया, ठीक है। मैंने कहा ठीक है। दो साल बीत गए, दो साल बीत गए, पांच साल बाद पैसा मिलना था, दो साल बाद, दो साल बीत गए, तो एक लाख पे पांच परसेंट, एक लाख पे पांच परसेंट मिलना था हर साल, तो एक लाख पे पांच परसेंट कितना होता है, दस परसेंट दस हजार होता है, तो पांच परसेंट कितना होगा, पांच हजार। तो एक साल पे पांच, पांच हजार मिला, तो दो साल में कितना हो गया, दस हजार रुपए हो गया ना, दस हजार रुपए। तो वो तो मेरे को मिला नहीं, पर जुड़ तो गया ना, वो मेरे को मिला नहीं, पांच साल बाद मिलेगा, पर जुड़ तो गया ना, तो वो क्या कहलाएगा, इकट्ठा accrued interest. मिलेगा मुझे वो, पर अभी नहीं मिला, पर जुड़ तो गया ना, मेरे अकाउंट में तो जुड़ गया ना वो, तो वो क्या कहलाएगा, accrued interest. समझ में आ गई बात। तो ये है मेरी वो करंट एसेट। एसेट मतलब जो मेरी जेब में पैसा डालेगा, करंट लायबिलिटी मतलब जो मेरे जेब से पैसा निकाल के ले जाएगी। क्लियर होगा ये दोनों एग्जाम्पल। I hope कि आपको मजा आया होगा इस वीडियो में। एक चीज और क्लियर कर रहा हूं मैं, accrued income क्या होती है, है ना। accrued income बहुत मजा आ जाएगा, बस एक मिनट दे दो मेरे को बस। दोस्तों accrued income और समझ ले जाओ इसी वीडियो में, ठीक है ना। देखो क्या है, मेरा जैसे यूट्यूब चैनल है, ठीक है ना। अब भैया क्या हुआ, यूट्यूब ना वहां पे ऐड चला रहा है मेरी वीडियो में, ऐड चलाया जा रहा है, चलाया जा रहा है, चलाया जा रहा है। अब मैंने कहा भैया यूट्यूब भैया पैसे तो दे दो हमको, ऐड चलाते हो, हम वीडियो डालते हैं।
बच्चे ऐड देखते हैं तो हमको पैसा मिलता है, हमको बच्चे व्यूज़ देखते हैं तो हमको पैसा मिलता है, वो पैसा तो दे दो। तो यूट्यूब भैया बोले कि नहीं नहीं, हम तो आपको तब देंगे जब सौ डॉलर आपके हो जाएंगे। मैंने कहा यार सौ डॉलर हो जाएंगे, अच्छा चलो ठीक है। हमने पाँच महीने छः महीने इंतज़ार किया, सौ डॉलर हो ही नहीं रहे, हो ही नहीं रहे। फिर हमने देखा यार साठ डॉलर सत्तर डॉलर हो गए, कुछ महीने और काम करते हैं अच्छे से, पूरे सौ डॉलर हो गए, उस दिन इनकम आ गई। तो उससे पहले, उससे पहले जब इनकम नहीं आ रही थी और छः सात महीने में काम कर रहा था पर सौ डॉलर नहीं हुए थे, है ना, क्योंकि सौ डॉलर के बाद ही यूट्यूब पैसा भेजता है, है ना। तो जब तक इनकम नहीं आ रही थी पर उस बीच में जो पैसा बन रहा था वो आपका कहलाएगा accrued income. मतलब वो पैसा इकट्ठा होता जा रहा था, मिलेगा आपको आगे जाकर, सौ डॉलर जब हो जाएंगे तब मिलेगा, पर वो पैसा तो इकट्ठा होता जा रहा था ना, पैसा तो जुड़ता जा रहा था। पैसे में कोई रुकावट आई क्या? नहीं आई, है ना। तो वो तो जुड़ता जा रहा था, मिलेगा मुझे सौ डॉलर के बाद। ऐसा ही आप एक स्कूल का एग्जाम्पल ले सकते हो, जैसे कि आप स्कूल में काम करते हो, ठीक है ना, आप पढ़ाते हो, लेक्चर लेते हो, पर सैलरी आपके प्रिंसिपल ने कहा यार इस महीने तो नहीं हो पाएगा, फीस नहीं आई बच्चों की, अगले महीने ले लेना। फिर अगले महीने अरे सर एग्जाम आने वाले हैं, अभी तो बहुत प्रेशर है, अगले महीने ले लेना। तो दो महीने की फीस आपको आपके प्रिंसिपल ने नहीं दी, तो इसका मतलब वो पैसा तो आपका जमा है ना, वो तो पैसा आपको मिलेगा ही ना, कभी ना कभी तो मिलेगा। तो वो क्या कहलाएगा आपका accrued income, क्योंकि वो इकट्ठा पैसा है आपका, जमा पैसा है। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। मैंने आपको accrued interest दो तरीके से बता दिया कि accrued interest का दो तरीके से यूज होता है। इसी के साथ साथ मैंने आपको accrued income के बारे में बता दिया। इसके, इसकी मैंने थ्योरी आपको नहीं प्रोवाइड की, डायरेक्टली प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट बताया जिससे कि आपके दिमाग में फिट हो जाए। कभी भी आप।